प्यारे बच्चों नमस्कार। आज एक बहुत छोटी सी क्लास में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, जिसमें हमने उन सभी संख्याओं के क्यूब करने हैं जिन संख्याओं के कंप्लीट क्यूब हो जाते हैं, और ये काम हमने सिर्फ एक ही सेकंड में करना है, या फिर एक ये कहो कि इसको देखते बता देंगे इस संख्या क्यूब क्या होगा। तो आओ शुरू करते हैं क्यूब। लेकिन क्यूब करने से पहले हम पहली दस संख्याओं के क्यूब याद कर लेते हैं, क्योंकि इनकी बार बार जरूरत पड़ेगी। तो देखो, एक का क्यूब कितना होता है? एक, ये सबको याद है। दो का क्यूब कितना होता है? आठ। तीन का सत्ताईस, चार का क्यूब होता है चौसठ, पांच का एक सौ पच्चीस, छह का दो सौ सोलह, सात का तीन सौ तैतालीस, आठ का पांच सौ बारह, नौ का होता है सात सौ उनतीस और दस का क्यूब होता है एक हजार। हमने यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज सीखनी है कि एक के क्यूब में यूनिट प्लेस पर कौन सा अंक आया। तो यहाँ पे कौन सा अंक आ गया है? वन। और दो के क्यूब में यूनिट पे कौन सा आ गया है? आठ। तीन के क्यूब में जो सत्ताईस संख्या है, यूनिट प्लेस का अंक अपने याद रखना कितना है यहाँ पे? सात। चार के क्यूब में चौसठ में यूनिट प्लेस क्या अंक है? फोर। पांच के क्यूब में कौन सा यूनिट प्लेस पर है? पांच। छह में छह, सात में कौन सा? तीन, आठ में दो और नौ में नौ, और जीरो आ जाए तो हमारा कितना? जीरो। हमने ये जो अंक है यूनिट प्लेस वाले, ये हमेशा याद रखने हैं। देखो इसको याद रखना तरीका क्या है, अगर एक है, एक का हमने क्यूब करना है तो उसका यूनिट प्लेस एक ही आ रहा है, याद हो गया हमें, ठीक है। अगर संख्या चार है उसके यूनिट प्लेस चार ही है, ठीक है। और अगर पांच है तो पांच ही है, छह है तो छह ही है, नौ है तो नौ है, और दस है तो या जीरो है तो जीरो ही है। देखो दस में से हमारे कितने? छह अंक, छह डिजिट वो हैं जिनके क्यूब में इकाई के स्थान पर यूनिट प्लेस पर वही अंक दोबारा से सेम आ रहा है। देखो दोबारा, एक, एक का क्यूब एक होता है, इसके यूनिट प्लेस पे क्या आ गया हमारा? एक ही आ गया। दो का क्यूब होता है आठ, इसके यूनिट प्लेस पे क्या आ गया? आठ। अब यहाँ पे एक पेयर बनाना, हम दो संख्या लेते हैं तीन और सात। देखो तीन का जो क्यूब करते हैं यूनिट प्लेस पे सात आता है, और जो सात का क्यूब करते हैं यूनिट प्लेस पे तीन आता है। तीन और सात का पेयर है, तीन के यूनिट प्लेस पर सात आएगा और सात के यूनिट प्लेस पे तीन आएगा। इसी प्रकार से दो अंक और लेते हैं, दो और आठ। दो दो के यूनिट प्लेस पर आठ आएगा और आठ के यूनिट प्लेस पर दो आएगा। हमने सिर्फ सारी दस अंक, अंक है यहाँ पे, दस में देखो एक का एक ही आ रहा है, चार का चार ही आ रहा है, पांच का पांच आ रहा है, छह का छह आ रहा है, नौ का नौ आ रहा है और दस का दस आ रहा है। हमने क्या ध्यान रखना है, दो के सामने आठ है तो आठ के सामने दो है, तीन के सामने सात है तो सात के सामने तीन है। बस हमें इनके क्यूब का ये संख्या यूनिट प्लेस वाली हमेशा याद होनी चाहिए। अगर याद करते हैं तो हम एक सेकंड में क्यूब बता देंगे, इसका क्यूब ये है। जब हम क्यूब निकाल रहे होते हैं, क्यूब रूट निकाल रहे होते हैं, तो एक्चुअल निकालते क्या है, एक बार इस बात को समझा। आप क्या निकाल रहे होते हैं, एक संख्या हमारे पास अभी है पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस, इसके बार हम प्राइम फैक्टर करते हैं। ये किससे भाग होती है, पांच से। पांच तीन पंद्रह, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, पांच बचे पच्चीस। फिर किससे भाग होती है, पांच से। पांच छह तीस, पांच दूनी दस और पांच बचे पच्चीस। फिर किससे भाग होती है, पांच से। पांच एकम पांच, एक सौ पच्चीस आएगा। फिर किससे भाग होती है, पांच से, पच्चीस आएगा। फिर किससे भाग होती है, पांच से, पांच आएगा। फिर किससे भाग हो जाती है, पांच से। ये हमने जो इसके प्राइम फैक्टर कर दिए पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस के। अगर हमें पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का स्क्वायर रूट निकालना हो, क्यूब रूट नहीं स्क्वायर रूट निकालना हो, इसका मतलब हम एक ऐसी संख्या ढूंढना चाह रहे हैं, उस संख्या को अगर दो बार मल्टीप्लाई कर दें आपस में तो कितना आना चाहिए हमारा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। तो कैसे आएगी वो, ये साइज जो हमारे प्राइम फैक्टर आगे हैं इनमें हम दो दो के पेयर लेंगे, दो में से एक पेयर संख्या लेंगे, दो में से एक लेंगे, दो में से फिर एक लेंगे। तो कितनी बार ले ली हमने, दो। कितनी बार संख्या हमारी आ जाएगी, पांच में से एक संख्या लेनी है, इस पांच में से फिर एक संख्या लेनी है, पांच में से एक संख्या लेनी है, तो कितना आ गया हमारा एक सौ पच्चीस। तो इस संख्या का स्क्वायर रूट कितना आ गया, एक सौ पच्चीस। इसका हम क्या चाह रहे हैं, एक सौ पच्चीस को अगर एक सौ पच्चीस से दो बार मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आ जाएगा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। तो इस संख्या स्क्वायर कितना आ गया हमारा, एक सौ पच्चीस। अगर हमने इसी संख्या का क्यूब रूट निकालना हो, क्यूब रूट, तो इसका मतलब हम एक ऐसी संख्या ढूंढ रहे होते हैं, अगर उस संख्या को तीन बार मल्टीप्लाई कर दें, आपस में तीन बार मल्टीप्लाई कर दें, तो कितना आना चाहिए, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। तो कैसे पता लगे हमें, देखो इसमें हमने तीन बार पेयर बनाने, तीन तीन संख्याओं पेयर बनाने हैं, तो तीन तीन संख्याओं से एक एक संख्या लेनी है। तो यहां से एक संख्या क्या ले लेंगे हम, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का हम क्या कर रहे हैं, क्यूब रूट। तो यहां से एक संख्या लेंगे पांच और यहां से एक संख्या और लेंगे अगले पेयर में से पांच, तो कितना आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव। तो इस संख्या का स्क्वायर क्यूब रूट कितना आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब क्या आ गया, अगर मैं ट्वेंटी फाइव को तीन बार मल्टीप्लाई कर दूं।
क्यूब का मतलब तीन बार मल्टीप्लाई कर तो हमारा क्या आ जाएगा? पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। यानी कि जब क्यूब रूट निकाल रहे होते हैं तो एक्चुअल में एक ऐसी संख्या ढूंढ रहे होते हैं जिसको आपस में तीन बार मल्टीप्लाई कर दें तो हमारी गिवन नंबर हमारी आ जाएगी। लेकिन हमने इतना बड़े तरीके से नहीं करना, हमने तो सारा काम एक सेकंड में करना है। तो एक सेकंड में कैसे होगा, चलो देखते हैं। चलो हम इसको जो क्वेश्चन को करेंगे तो सबसे पहले यहां पे देखेंगे, यहां पर कौन सा अंक है? पांच। ये हमने ढूंढना, देखो यहां पर ये अंक हमने यहां पर ढूंढना, यहां पांच मिला और देखो पांच किसके सामने मिला? पांच के सामने। तो ये अंक हमने यहाँ पे लिख लेना है। कितना लिख दिया हमने? पांच। और जैसे पांच लिखेंगे हम इसके तीन अंक छोड़ देंगे, तीन अंक को कैंसिल कर देंगे। यहाँ पे कितना बच गया हमारा? पंद्रह। हमने अपने पास से देखना है किस संख्या का क्यूब, किस संख्या का क्यूब पंद्रह से कम है। तो किसका क्यूब पंद्रह से कम है? दो का क्यूब आठ है, तीन का सत्ताईस है, तो कम किसका है? दो का। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? दो। तो पांच हमने वहां से लिखा, दो यहां से लिखा, तो इसका आंसर कितना आ गया हमारा? Twenty five. तो हमने सिर्फ देखते ही कर दिया। यहाँ पे पांच है तो हमने पांच को ढूंढना, पांच यहाँ पे मिला, पांच किसके सामने मिला? पांच के सामने मिला। ये अंक हमने यहाँ पे लिख देना पांच। ये पांच लिखते ही तीन अंक हमने छोड़ देने हैं। तो यहाँ पे कितनी संख्या बच गई? पंद्रह। हमने अपने पास से एक ऐसी डिजिट ढूंढनी है जिसका क्यूब पंद्रह से कम हो। तो किसका क्यूब पंद्रह से कम है? दो का। तो हमने यहाँ क्या लिख दिया? दो। तो इसका मतलब इसका क्यूब कितना हो गया? पच्चीस। हमने और कुछ नहीं लिखा, क्यूब कितना आ गया हमारा? पच्चीस। चलो बिल्कुल ऐसे ही और संख्या देखते हैं। अब देखो इनको देखते ही करेंगे, बिल्कुल टाइम नहीं लगाएंगे। चलो ध्यान दो, यहाँ पे कितना लिखा है? नाइन। तो हम नाइन ढूंढेंगे, नाइन हमें यहाँ पे मिला, तो नाइन किसके सामने मिला? नाइन के। तो यहाँ पे देखते क्या लिखा, नाइन लिखेंगे और नाइन लिखते हम तीन अंक छोड़ देंगे, तीन अंक को छोड़ देंगे। कितना बच गया हमारा? एक सौ सत्रह। अब किसका क्यूब एक सौ सत्रह से कम है? किसका एक सौ सत्रह से कम है? किसका? चार का। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? फोर्टी नाइन। तो इसका, इसका क्यूब रूट क्या आ गया? Forty nine. तो नेक्स्ट का देखो, यहाँ पे क्या लिखा? एक। एक यहाँ पे मिला हमें, किसके सामने? एक के सामने। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? एक। एक लिखते ही क्या करना हमने? तीन डिजिट छोड़ देने हैं। कितने बच गए? दो सौ छब्बीस। किसका क्यूब दो सौ छब्बीस से कम है? किसका क्यूब दो सौ छब्बीस से कम है? तो किसका? छह का। तो इसका आंसर कितना आ गया? Sixty one. इसका क्यूब कितना? Sixty one. तो किसी में एक सेकंड ज्यादा नहीं लग रहा है, या देखते बता दें कितना है? Sixty one. चलो नेक्स्ट पे आते हैं।
अब देखो आप अपने आप सीखो। यहाँ पे क्या देखा हमने, एक, एक यहाँ मिला, किसके सामने मिला, एक के सामने मिला। एक के सामने मिलते क्या करना, हमने तीन अंक छोड़ देने हैं। कितनी संख्या बच गई, सात सौ तिरपन। किसका क्यूब सात सौ तिरपन से कम है, किसका क्यूब सात सौ तिरपन से कम है, तो नौ का क्यूब सात सौ तिरपन से कम है, तो आंसर कितना आ गया हमारा नाइन्टी वन। चलो नेक्स्ट पे आओ। देखो अगला आपने यहाँ पे क्या देखना है, यहाँ डिजिट कौन सा, नौ। तो देखो नौ यहाँ पे मिला, किसके सामने मिला, नौ के सामने। तो हमने संख्या लेनी नौ, नाइन लेते हमने तीन अंक छोड़ देने हैं। अब क्या बच गया अभी नौ सौ सत्तर। किस संख्या का क्यूब नौ सौ सत्तर से कम है, देखो दस का तो ज्यादा है, तो नौ सौ सत्तर से कम है नौ का, तो यहाँ पे हमने क्या लेना है, नाइन। तो इसका क्यूब रूट आ गया हमारा नाइन्टी नाइन। तो देखते आ रहा हमारा। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब तुम्हें थोड़ा आइडिया खुद से हो जाना चाहिए। अब जल्दी करते एक सेकंड में कैसे हो। यहाँ पे क्या मिल गया हमें, हमें क्या मिला यहाँ पे चार। देखो चार ढूंढो कहाँ मिलेगा, चार चौसठ यहाँ मिल गया। तो किसके सामने ही है, चार के सामने। चार के सामने ते लिखेंगे और तीन अंक छोड़ देंगे। कितना बच गया हमारा, थर्टी नाइन। किसका क्यूब थर्टी नाइन से कम है, तो तीन का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है, थर्टी नाइन से कम है, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, चौंतीस। चौंतीस का क्यूब क्यूब है ये। नेक्स्ट पे आओ, यहाँ पे क्या ले लिया हमने, फोर। फोर किसके सामने मिला, फोर के सामने। चार लिखते क्या करेंगे, तीन अंक छोड़ देंगे। कितना आ गया, दो सौ बासठ। किसका क्यूब दो सौ बासठ से कम है, दो सौ सोलह। छह का क्यूब दो सौ बासठ से कम है, तो स्क्वायर कितना आ गया हमारा, सिक्सटी फोर। मुझे उम्मीद आपको समझ आ गए होंगे। एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूं, और ये तीनों संख्याओं क्यूब आपने खुद निकालने हैं, एक बार देखते निकालने हैं, और सारे जो है हमें कमेंट करके बताने हैं तीनों, और तीनों करके फिर देखते हैं आपको कितनी समझ में आए या नहीं आए। चलो आज क्लास इतनी ही थी, बहुत छोटी थी लेकिन बहुत अच्छी स्मार्ट क्लास थी। इसको आप अच्छे रिवाइज करके अभी के अभी तीनों क्यूब हमें लिख के दिखाएं। ओके, नमस्कार, बाय बाय।